नवस्कात दोस्तों लड़लो चाहें चगड़लो पर परवार से अलग होने की कभी में सोचो क्योंकि उन फलों की कोई कदर नहीं होती जो पेड़ से अलग होकर गिर जाते हैं नवस्का दोस्तो रादे रादे, स्वागत आप सभी का अपने यूट्वीब चैनल गीता क्यान रासी पनुएंगा आज हम बात करने जारे सिंग रासी वालों की सिंग रासी वालों को 25 जनवरी दिन पुदवार कैसा रहने वाला है उन्हें आने वाले समय में किन-किन चुन सापतर रहना हुगा और सिंग रासी वालों को आने वाले समय में वे कौन-कौन सी कुसकवरी मिलने वाली है तो दोस्तो आई शुड़े में आपको बताएंगे सिंग रासी वालों को पार्ग और जीवन कैसा रहेगा उनका बेनीस प्यापर कैसा चलेगा उनका प्रेम सम्मंध कैसा रहेगा और साती सात उनका स्वास्त कैसा रहेगा तो दोस्तो आई इंशुड़ में आपके स्यम्पुराश पिल बताएंगे अगर दोस्तो आपकी भी सिंगर आसी है तो इसे सस्कार जरू करें और साथी साथ बेल एकन ओल पर दबाएं ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेसा मिल सकें दोस्तों अब बात करते हैं आज के पंचांगी 25 जनवरी 22 दिन बुदवाग आज की तितिय चतुरती आज का नचत्र पूर्वा बाद पतन चत्र पच्चे चरवाज सुकल पच्च आज सुर उदव होगा सुबह 7 बज के 13 मिनट पर और सुर अस्त होगा सम 5 बज के 45 मिनट पर दोस्तों आज का सुब समय है सुबह 10 बज के 40 मिनट से सुबह 11 बज के 49 मिनट तक रहेगा दोस्तो आज आपको सुकर करना चाहते हैं, तो आप इसी समय करें, आपके लिए सुब होगा, साथी आपको बताएं, आज का असुब समय है, सुबा आट वज के छे मिनट से, सुबा नो वज तक रहेगा, दोस्तो आज आपका लकी लब मलेथरी, असुब रंगे, गुलावी पन नीला, दोस्तो अब बात करते हैं, आज के रासीपले के बारे में, आज का दिन कैसा रहेगा, आज की जानते हैं, तो दोस्तो, सुकून हासिल करने के लिए, कुछ पल करीवी दोस्तों के साथ बिताएं, माता या पिता के सेहत पर, आज आपको धन कर्ज करना पर सकता है इससे आपकी आतिक इस्तिती बिगड़ेगी लेकिन साथी रिस्तों में मजबूती आएगी आज आपको दूसरों के जरूरत पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए हाला कि बच्चों को ज़्यादा छूट देना आपके लिए समस्य कड़िक तर सकता है आपके जीवन साथी के पारिकवारी सदस्यों की बज़े से आपका दिन थोड़ा परिसानी वरा हो सकता है आपके द्वारा आज खाली समय में ऐसे काम किये जाएंगे जिनके बारे में आप अक्सर सोचा करते हैं लेकर उन कामों को कर पाने में समर्थ नहीं हो पाते हैं अपने जीवन साथी के किसी छोटी सी बात को लेकर बोले के जूंटे से आपके दिल को आहत मैसूस हो सकता है संभव है कि आज आपकी जीव को बरपूर मजा मिले क्योंकि किसी उम्धा रिष्टे में जाना मुमकेन है और लजीज खाने का लुप तलाब उठाएं साथ ही साथ आपको बताएं धैर बना रखें क्योंकि आपकी समयदारी और प्रियास आपको सफ़ता जरू दलाएंगे रुका हुआ धन मिलेगा और आर्थिक हालात में सुधार आएगा अपने बच्चों के लिए योजना बनाने के लियास से अच्चा देने जिनके सगाई हो चुकी है बे अपने मंगेदर से बहुत ही कुशियां पाएंगे बिना किसी को बताए आज आप अकेले वक्त बिताने गर से बाहर जा सकते हैं लेकिन आप अकेले तो होंगे लेकिन सांत नहीं आपके दिल में आज के दिन कई चिंता होंगी आपका जीम साती आपको इतना बहतरे पहले कभी महसूस नहीं हुआ है आपको उनसे कोई बड़ी कभी दोस्तों बख परवार के साथ खुशी के कुछ पल बिताने की जरूरत है संदिक्द आर्थिक लेंदे में पसने से साब्दा रहें जिल लोगों से आपकी मुलाका कभी कभी होती है उनसे बातचीत और संपर करने के लिए अच्छा देना है अपने प्रेम प्रिसंगे के बारे में इधर उदर की बातने जादर ना करें अगर आप यकिन करते हैं कि वक्ते ही पैसा है तो आपको अपने चमताओं को सीज पर पहुचाने के लिए जरूर कदम उठाने होंगे जल्दवाजी में पैसले ना करें ताकि जिन्दकी में आगे चलकर आपको पच्ताना प लेंगे इस्टुटेंट के लिए आज का दिन अच्चा है लंबेट के लिए भी आज का दिन बढ़िया रहेगा आज कुछ लोग आपसे ज़्यादा उम्मित रख सकते हैं आज आपको निवेस के मावले में कोई अच्छी सला मिल सकती है गर के बाहर मिट्टी के बरतन में चड़ियों के लिए पानी बरकर रखें रुको हुए काम पूरे होंगे साधिया दोस्तों आपको बताएं आज आपका मन कुछ असांत रह सकता है आज बले ही सब कुछ आपके पच्छ में हो फिर भी आपको कुछ कदम उठाने होंगे अधिक सक्सरिय और उर्जाबान बने अपने नेतुरत के गुड़ों को दिखाने का मौका प्राप्त हो सकता है प्रेम जीवन में आपके मूर से पार्टनर का मूर बनेगा साधि सुता लोगों का गरस्त जीवन बवतिक खूँ सूरत रहेगा आज का दिन आर्थिक मामलों में कामया भी मिलने का दिन है इसलिए आज का पूरा लाब उठाएं बेने संबन्दि नए काम की प्लैनिंग के लिए समय अनुकूल है अगर आप खरीदारी पर जाएं तो जरूर से ज़्यादा जेव डिली करने से बचें बेरोजगार लोगों को आज जीवन बन के रोजगार का मौका मिल रखता है साथी साथ बताएं आज कितने यस की प्राक्ति होगी अपनी सुष्टी और समय पालन की कमी से आप अपना नुक्सान भी कर सकते हैं साथता रहें तो आपके लिए अच्छा होगा आपको अपने साथी के साथ अच्छा समय बताने का मौका मिलेगा आज आप किसी विप्रित लिंग बे बिनिसमेन को आज नया इन्वेस्टर भी मिल सकता है अपने ही दंपर और सांधमन से जो काम करेंगे उसमें आपको सफलता मिल सकती है साथ ही साथ आपको वताएं कोई रुका हुआ या अटका हुआ पैसा आपको उचित मिलना संभावना है पती पतनी के आपसी संभन्दी में नजदी के आएंगे प्रेम संभन्दी में मदूर रहेंगे रेलेशन्सिप संभन्दी जिम्मदारियों को निभालने के लिए पूरी तरह से आप सच्चम नहीं है केवल भावनाओं को मैत्व देकर रिलेशन से संबंदी को नेड़े ना ले स्वास्ता ठीक रहेगा परंतु बर्तवान बातवरेड की बज़े से लापरवाई करना उचित नहीं है काम की जगे आपके द्वारा केगे प्रेतनों की बज़े से नुकसान की बरपाई हो सकती है बेवसाय में काम काज का अतिरित बोज बना रहेगा परंतु आप अपनी सूजूज और समयधारी से समाधान भी निकाल लेंगे आप कारशेतर में कुछ ठोस तता महत्वन नेड़े लेंगे जो कि आपके लिए बहुत अधिक पायदवन सावित होंगे दोस्तो अब बात करते हैं आपके लवलाइप की आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा आईगे जानते हैं तो दोस्तो आज परवार के साथ मनोरंजन संबंधी कारणों में आज का समय बेतित होगा प्रेम संबंधों भी नजीदी के आएंगे आपकी बेस्तता के कारण परवार का पूर सहयोग रहेगा उसकी बज़े से आपके आपसे संबंधों में काफी मदूरता आएगे और साथी पती पत्री के संबंध कुष्णमा रहेंगे पर तोड़ा बहुत मन मुठा भी रह सकता है और साथी साथ सौपिंग और मौज मस्ती में आज का समय बेतित होगा प्रेम संबंधों को भी पार्वार सुकरती प्राप्त होगी बेवसाय और परवार दोनों जगे तालमिल बना रहेगा जिससे बेतिन बातावड़ रहेगा और आप छोटी मोटी बातों को नजर अंदाज करें इससे आपके समंद में कभी कटूता नहीं आएगी और आपके प्रेम समंद काफी मजबूत रहेंगे दोस्तो अब बात करते हैं आपकी हेल्थिगी आपका स्वास्त कैसा रहेगा आईगी चानते हैं तो दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुति उत्तम और सही रहेगा तता आप पूर्जा से बरपूर रहेंगे आज आप अपने आपको काफी तंदुर्ष्ट मैसूस करेंगे और तनापुर मैसूस भी करेंगे या दोस्तो आज का समय आपके स्वास्ते के मावले में कापी हद तक सही है और दोस्तो आप अपने स्वास्तो को और भी एदे के चारकने के लिए आप अपने खानपान पर द्यान रखें और रोजाने यूगाए बैयाम करते रहें नवस्कार दोस्तों रादे रादे दोस्तों अगर आपने मारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और साथ राद बेल एकन और पर दवाएं ताकि आपको आने वाली नॉटिफिकेस मिल सकें